नमस्कार, vision IAS के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट 2021 के मुताबिक सरकारी स्कूलों में नामांकन बढ़ा और निजी ट्यूशन लेने वाले बच्चों के अनुपात में भी हुई बढ़ोतरी। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी ने निवेशक चार्टर का अनावरण किया। व्यावसायिक उत्तरदायित्व और संधारणीयता रिपोर्ट बीआरएसआर को जारी करना हरित कंपनियों की ओर मार्ग प्रशस्त करेगा। भारत को वर्ष 2021 में विप्रेषण के रूप में सतासी बिलियन डॉलर प्राप्त हुए। नेट जीरो के लिए ग्लासगो वित्तीय गठबंधन स्थापित किया गया। इसरो ने चंद्रयान टू ऑर्बिटर और नासा के लूनर रिकॉनिसेंस ऑर्बिटर के बीच संभावित टकराव को रोका। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट एसआर रिपोर्ट 2021 के मुताबिक सरकारी स्कूलों में नामांकन बढ़ा है, लेकिन निजी ट्यूशन लेने वाले बच्चों के अनुपात में भी वृद्धि हुई है। प्रथम फाउंडेशन द्वारा नागरिक नेतृत्व वाली एसआर रिपोर्ट के 16वें संस्करण में 5 से 16 वर्ष की आयु के बच्चों को शामिल किया गया है। रिपोर्ट के निष्कर्ष में बालकों के नामांकन के बारे में कहा गया है कि बालक और बालिकाओं दोनों के नामांकन में निजी से सरकारी स्कूलों की ओर शिफ्ट का एक पैटर्न दिखाई पड़ता है। वर्ष 2020 में पैंसठ दशमलव आठ प्रतिशत की तुलना में वर्ष 2021 में सत्तर दशमलव तीन प्रतिशत बच्चों ने सरकारी स्कूलों में प्रवेश लिया है। वहीं पेड ट्यूशन कक्षाओं के बारे में बोला गया है कि ट्यूशन लेने वाले बच्चों में लगातार वृद्धि देखने को मिली है। केरल के अलावा सभी राज्यों, सभी कक्षाओं तथा सभी प्रकार के स्कूलों में लड़के और लड़कियों दोनों में ही ये अनुपात बढ़ा है। वहीं सबसे ज्यादा वंचित परिवारों के बच्चों में ट्यूशन लेने की प्रवृत्ति में सबसे ज्यादा वृद्धि देखी गई है। स्मार्टफोन के बारे में रिपोर्ट में कहा गया है कि हालांकि स्मार्टफोन की उपलब्धता लगभग दोगुनी होकर अड़सठ प्रतिशत हो गई है, लेकिन स्मार्टफोन वाले घरों में भी केवल एक चौथाई बच्चे ही आवश्यकता होने पर इसका उपयोग कर पाते थे। शिक्षण सामग्री और पहुंच की उपलब्धता के मामले में रिपोर्ट का कहना है कि बयानवे प्रतिशत बच्चों के पास अपनी कक्षा के लिए पाठ्य पुस्तकें थीं, केवल एक तिहाई के पास ही किसी अन्य शिक्षण संस्थान या व्हाट्सएप या लाइव कक्षाओं जैसे विकल्पों तक पहुंच थी। रिपोर्ट से ये भी पता चलता है कि वर्ष 2020 और वर्ष 2021 में स्कूलों में नामांकित न होने वाले बच्चों की संख्या विशेषकर लड़कों में वृद्धि हुई है। अगली खबर सेबी से संबंधित है। सेबी ने निवेशक चार्टर का अनावरण किया है। इस चार्टर का उद्देश्य निवेशकों को निवेश से जुड़े संभावित जोखिमों को समझने और निष्पक्ष, पारदर्शी और सुरक्षित बाजार में निवेश करने में सक्षम बनाकर उनके हितों की रक्षा करना है। बजट 2021 में निवेशकों को सभी प्रकार के वित्तीय उत्पादों की दुर्भावनापूर्ण बिक्री से बचाने के उद्देश्य से निवेशक चार्टर का प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था। ये कदम इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि वित्त वर्ष 2021 में खुदरा निवेशकों की कुल संख्या में 14.2 मिलियन की वृद्धि हुई है। चार्टर निवेशकों के अधिकारों और उत्तरदायित्वों की रूपरेखा तैयार करता है। इन अधिकारों में शामिल है निष्पक्ष और न्यायसंगत समाधान प्राप्त करना, SEBI complaint redress system portal में दर्ज निवेशकों की शिकायतों का समय पर समाधान करना। स्कोर्स एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है। इसे निवेशकों को सूचीबद्ध कंपनियों और बिचौलियों के विरुद्ध सेबी में अपनी शिकायतें दर्ज कराने में मदद करने के लिए डिजाइन किया गया है। इस चार्टर में निवेशकों के उत्तरदायित्वों के बारे में कहा गया है कि सेबी से मान्यता प्राप्त संस्थानों और सेबी में पंजीकृत या विनियमित संस्थाओं के साथ ही संव्यवहार या लेन देन करना शामिल होगा। किसी भी बदलाव के मामले में उनके संपर्क विवरण को अपडेट करना होगा। ये सुनिश्चित करना कि शिकायतों को निर्धारित समय सीमा के भीतर दर्ज किया जाए। उनके खाते केवल उनके लाभ के लिए संचालित किए जाते हैं। इसके अलावा जनवरी 2022 से सभी सेबी विनियमित संस्थाओं को अपनी संबंधित वेबसाइटों पर प्रत्येक शिकायत के समाधान में लगने वाले औसत समय का प्रकटीकरण करना होगा। व्यावसायिक उत्तरदायित्व और संधारणीयता रिपोर्ट बीआरएसआर को जारी करना भारतीय वाणिज्य और उद्योग महासंघ फिक्की ने भारत में जलवायु कार्रवाइयों के संचालन में व्यावसायिक उत्तरदायित्व और संधारणीयता रिपोर्ट की भूमिका पर चर्चा करने के लिए ग्लासगो में एक अतिरिक्त कार्यक्रम का आयोजन किया था। आपको बता दें कि बीते दिनों ग्लासगो में ही कोप 26 का आयोजन किया गया था। बीआरएसआर वर्ष 2021 में सेबी द्वारा शुरू किया गया एक मानकीकृत रिपोर्टिंग प्रारूप है। ये कंपनियों और विभिन्न क्षेत्रों में पर्यावरणीय, सामाजिक और अभिशासन संबंधी लक्ष्यों के बीच तुलना करने के लिए एक आधार रेखा प्रदान करता है। एनवायरमेंटल, सोशल एंड गवर्नेंस के गैर वित्तीय विवरण को व्यापक पैमाने पर स्वेच्छा से जारी किया जाता है। इसे तीन उद्देश्यों के लिए तैयार किया गया है। जलवायु परिवर्तन के प्रभाव के प्रति अनुकूलित होना और उसे कम करना, समावेशी विकास और एक संधारणीय अर्थव्यवस्था प्राप्त करने की ओर प्रयास करना। वर्तमान में शीर्ष 1000 सूचीबद्ध संस्थाओं को वित्तीय वर्ष 2021-22 में लागू नए मानकों के तहत स्वेच्छा से आवश्यक सूचना को प्रकट करना होगा। वहीं अन्य समान वैश्विक रिपोर्टिंग मानक हैं global reporting initiative, sustainability accounting standards board, task force on climate related financial disclosure आदि। बीआरएसआर यानी कि व्यावसायिक उत्तरदायित्व और संधारणीयता रिपोर्ट का काफी महत्व है। ये अति आवश्यक एकरूपता प्रदान करेगी क्योंकि ये अन्य वैश्विक स्थिरता रिपोर्टिंग ढांचों जैसे कि ग्लोबल रिपोर्टिंग इनिशिएटिव और सस्टेनेबिलिटी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बोर्ड आदि से इनपुट प्राप्त करती है। जलवायु प्रतिबद्धताओं को मजबूत करने और विकार्बनीकरण में तेजी लाने तथा व्यवसायों के लिए हरित निवेश आकर्षित करने के लिए इसका काफी महत्व है।
भारत को वर्ष 2021 में विप्रेषण के रूप में सतासी बिलियन डॉलर प्राप्त हुए। विश्व बैंक की migration and development brief 35 report के अनुसार वर्ष 2021 में विप्रेषण प्रवाह में 7.3 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। साथ ही निम्न और मध्यम आय वाले देशों में रेमिटेंसेस के वर्ष 2021 में 7.3 प्रतिशत बढ़कर पाँच सौ नवासी अरब डॉलर तक पहुँचने का अनुमान है। इन निष्कर्षों के मुताबिक भारत को विप्रेषण के रूप में सतासी अरब डॉलर प्राप्त हुए हैं। इस कुल विप्रेषण के 20 प्रतिशत से अधिक भाग के साथ संयुक्त राज्य अमेरिका इसका सबसे बड़ा स्रोत है। भारत के बाद चीन, मैक्सिको, फिलीपींस और मिस्र का स्थान है। भारत में रेमिटेंसेस के वर्ष 2022 में 3 प्रतिशत बढ़कर नवासी दशमलव छह बिलियन डॉलर होने का अनुमान व्यक्त किया गया है। ये कुल प्रवासियों की संख्या में गिरावट को दर्शाता है, क्योंकि अरब देशों से भारत लौटने वाले प्रवासियों का एक बड़ा भाग अरब देशों में वापस लौटने की प्रतीक्षा कर रहा है। ये प्रवासन से जुड़े सतत विकास लक्ष्य से संबंधित घटनाक्रम पर प्रकाश डालता है। इसमें कहा गया है कि सकल घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में और विप्रेषण की लागत में कमी को एसडीजी संकेतक टेन सी वन में दर्शाया गया है। विप्रेषण का महत्व ये है कि ये विदेशी मुद्रा भंडार को स्थिर बनाए रखने में योगदान करता है। ये भारतीय रुपए की अमेरिकी डॉलर के मुकाबले अपने मूल्य को बनाए रखने में मदद करता है। वहीं स्वास्थ्य सेवा, उद्यमिता, शिक्षा और समग्र आर्थिक विकास पर रेमिटेंसेस का सकारात्मक प्रभाव शामिल है। नेट जीरो के लिए ग्लासगो वित्तीय गठबंधन स्थापित किया गया। जी फंड्स को मूल रूप से अप्रैल 2021 में प्रस्तुत किया गया था। इसे अग्रणी वित्तीय संस्थानों के लिए एक मंच के रूप में स्थापित किया गया है। इसका उद्देश्य पेरिस समझौते के अनुरूप अर्थव्यवस्था के विकार्बनीकरण के माध्यम से शुद्ध शून्य यानी नेट जीरो उत्सर्जन वाली वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं को प्राप्त करने के प्रयासों में तेजी लाना है। इसे संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन फ्रेमवर्क कन्वेंशन यानी यूएनएफसीसीसी के क्लाइमेट एक्शन चैंपियंस एवं कोप 26 प्रेसिडेंसी के साथ संयुक्त राष्ट्र जलवायु कार्रवाई और वित्त के लिए विशेष दूत द्वारा लॉन्च किया गया था। नेट जीरो का उद्देश्य वर्ष 2050 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन के लक्ष्य को प्राप्त करना है। इसका लक्ष्य संयुक्त राष्ट्र के रेस टू जीरो अभियान के अनुरूप है। ये वर्ष 2030 तक वैश्विक उत्सर्जन को आधा करने के लिए कठोर और तत्काल कार्रवाई करने के लिए कंपनियों, शहरों, क्षेत्रों, वित्तीय एवं शैक्षणिक संस्थानों सहित गैर राज्य अभिकर्ताओं को एकजुट करता है। जी फंड्स के तहत सदस्यों के रूप में net zero banking alliance, net zero asset managers initiative, net zero asset owners alliance, net zero insurance alliance, net zero financial service providers alliance आदि शामिल हैं। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम वित्त पहल यानी यूएनईपीएफआई द्वारा आयोजित किया गया नेट जीरो बैंकिंग अलायंस नवीनतम नेट जीरो गठबंधन है। अन्य नेट जीरो गठबंधनों में शामिल है net zero asset managers initiative और यूएन आयोजित Net zero asset owner alliance. इससे पहले वर्ष 2019 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अपने उत्तरदायी बैंकिंग सिद्धांतों को भी लॉन्च किया था। इसके तहत बैंक स्थायी प्रथाओं को प्रोत्साहित करने के लिए अपने ग्राहकों के साथ कार्य करने और व्यावसायिक रणनीतियों को संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों के साथ जोड़ने के लिए सहमत हुए थे। अगली खबर अंतरिक्ष क्षेत्र से। इसरो ने चंद्रयान टू ऑर्बिटर और नासा के लूनर रिकॉनिसेंस ऑर्बिटर के बीच संभावित टकराव को रोका है। इसरो द्वारा कोलिजन अवॉइडेंस मैनहूवर यानी कैम के माध्यम से इन दो ऑर्बिटर की टक्कर को रोका गया है। इसरो ने ऐसा चंद्रमा के उत्तरी ध्रुव के पास निकटतम पहुंच दूरी यानी केवल तीन किलोमीटर शेष रहने संबंधी डेटा पता चलने के बाद किया, नहीं तो दोनों ऑर्बिटर के बीच टक्कर की पूरी संभावना थी। अंतरिक्ष मलबे और अन्य सक्रिय अंतरिक्ष यानों सहित अंतरिक्ष पिंडों के कारण टकराव के जोखिम को कम करने के लिए पृथ्वी की कक्षा में उपग्रहों के लिए कैम से गुजरना एक सामान्य घटना है। हालांकि ये पहली बार है जब इसरो के अंतरिक्ष अन्वेषण मिशन के लिए इस तरह की अत्यंत संभावित टक्कर का अनुभव किया गया था। चंद्रयान टू मिशन को वर्ष 2019 में चंद्रमा के बहिर्मंडल सतह और उपसतह को मिलाकर उसके सभी क्षेत्रों का अध्ययन करने के उद्देश्य से एक ही मिशन में लॉन्च किया गया था। चंद्रयान टू में चंद्रमा के अस्पष्ट दक्षिणी ध्रुव का पता लगाने के लिए एक ऑर्बिटर, लैंडर यानी विक्रम और रोवर यानी प्रज्ञान शामिल थे। हालांकि मिशन में अंतरिक्ष यान चंद्रमा की अपनी सॉफ्ट लैंडिंग में विफल रहा, लेकिन इसके ऑर्बिटर ने सफलतापूर्वक चंद्रमा के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी को आज तक एकत्र और प्रसारित करना जारी रखा है। लैंडर, रोवर, ऑर्बिटर नासा का एक रोबोटिक अंतरिक्ष यान है। ये वर्तमान में एक उत्केंद्रीय ध्रुवीय मैपिंग कक्षा में चंद्रमा की परिक्रमा कर रहा है। इसी से जुड़ा एक और तथ्य है केसलर सिंड्रोम। ये एक ऐसी स्थिति है जिसमें निम्न भूकक्षा में पिंडों का घनत्व इतना ज्यादा हो जाता है कि वस्तुओं के बीच टकराव एक सोपानी प्रभाव का कारण बनता है। सोपानी प्रभाव यानी कैस्केड इफेक्ट। इसमें प्रत्येक टकराव अंतरिक्ष में मलबा उत्पन्न करता है, जिससे कि आगे टकराव की संभावना बढ़ जाती है। और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की। एक राष्ट्र एक विधायी मंच। अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारियों के सम्मेलन के शताब्दी वर्ष के उपलक्ष्य में प्रधानमंत्री ने लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए किए जाने वाले कई उपायों की घोषणा की। प्रधानमंत्री ने कहा कि उनका विचार one nation one legislative portal का है, जो न केवल हमारी संसदीय व्यवस्था को जरूरी तकनीकी उन्नयन प्रदान करे, बल्कि देश की सभी लोकतांत्रिक इकाइयों को जोड़ने का भी कार्य करे। अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन भारत में विधानमंडलों का सर्वोच्च निकाय है। इसकी स्थापना वर्ष 1921 में हुई थी। वर्ष 1925 में महिलाओं के मतदान के अधिकार जैसे ऐतिहासिक प्रस्तावों को इस सम्मेलन में पारित किया गया था।
यूरोपीय संघ की वनोन्मूलन से जुड़े उत्पादों पर प्रतिबंध लगाने की योजना। यूरोपीय आयोग ने वनोन्मूलित और निम्नीकृत भूमि में बने कृषि उत्पादों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की योजना बनाई है। लक्षित खाद्य पदार्थों की प्रारंभिक सूची में सोया, बीफ, ताड़ का तेल, कोको और कॉफी तथा लकड़ी शामिल हैं। यूरोपीय ग्रीन डील के अनुरूप उठाया गया ये कदम ये सुनिश्चित करने का एक प्रयास है कि विश्व भर के वन सुरक्षित रहें और कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करना जारी रखें। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। पाकिस्तान सरकार ने भारतीय नागरिक कुलभूषण जाधव को सैन्य अदालत द्वारा दिए गए मृत्युदंड के विरुद्ध अपील करने में मदद के लिए एक विधेयक पारित किया है। ये विधेयक इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के वर्ष 2019 के निर्णय को प्रभावी बनाने के लिए लाया गया है। International court of justice Hague संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्य न्यायिक अंग है। इसकी स्थापना वर्ष 1945 में हुई थी। संयुक्त राष्ट्र के छह प्रमुख अंगों में से ये एकमात्र ऐसा अंग है जो न्यूयॉर्क में स्थित नहीं है। महासभा द्वारा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में पंद्रह न्यायाधीशों की नियुक्ति नौ वर्ष के लिए की जाती है। अगला है पूर्वोत्तर क्षेत्र सामुदायिक संसाधन प्रबंधन सोसाइटी। ये उत्तर पूर्वी क्षेत्र विकास मंत्रालय की पूर्वोत्तर परिषद के तत्वावधान में वर्ष 1999 में गठित एक पंजीकृत सोसाइटी है। ये पूर्वोत्तर क्षेत्र के दूर दराज के ग्रामीण क्षेत्रों के रूपांतरण के प्रति समर्पित है और अब तक चार राज्यों अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय और मणिपुर को कवर कर चुकी है। ये पूर्वोत्तर क्षेत्र सामुदायिक संसाधन प्रबंधन परियोजना को सामाजिक एकत्रीकरण के माध्यम से और आय सृजन करने वाली गतिविधियों पर बल देते हुए संचालित करती है। भारतीय भाषाओं को बढ़ावा देने के लिए केंद्र द्वारा समिति का गठन किया गया। इस समिति की अध्यक्षता शिक्षाविद चामू कृष्ण शास्त्री करेंगे और इसमें तीन अन्य सदस्य होंगे। समिति को मौजूदा संस्थागत ढांचे का अध्ययन करने और देश में विद्यालयी तथा उच्चतर शिक्षा दोनों में भारतीय भाषाओं के अध्ययन में सुधार के तरीकों पर सुझाव देने का कार्यभार सौंपा गया है। इसमें अनुसूचित, लुप्तप्राय, गैर अनुसूचित, गौण, जनजातीय और शास्त्रीय भाषाओं सहित सभी श्रेणियों की भाषाओं को शामिल किया जाएगा। ये कदम राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अधिदेश को पूरा करता है, जो भारतीय भाषाओं को बढ़ावा देने का समर्थन करता है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना वन और टू और वामपंथी उग्रवाद से प्रभावित क्षेत्रों के लिए सड़क संपर्क परियोजना को मार्च 2023 तक जारी रखने की मंजूरी दी है। वामपंथी उग्रवाद से प्रभावित क्षेत्रों के लिए सड़क संपर्क परियोजना को वर्ष 2016 में नौ राज्यों में रणनीतिक महत्व की सड़कों और पुलों के निर्माण और उन्नयन के लिए शुरू किया गया था। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को गरीबी कम करने की रणनीति के हिस्से के रूप में अलग थलग स्थित बस्तियों से संपर्क स्थापित करने के लिए शुरू किया गया था। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना चरण वन को 100 प्रतिशत केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में दिसंबर 2000 में आरंभ किया गया था। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना टू को मौजूदा ग्रामीण सड़क नेटवर्क के 50,000 किलोमीटर के उन्नयन के लिए वर्ष 2023।
में आरंभ किया गया था। लागत को केंद्र और राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों के बीच साझा किया गया था। नया बाह्य ग्रह यानी एक्सोप्लेनेट TOI 1789b या HD 82139 Ahmedabad स्थित भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला ने एक नए एक्सोप्लेनेट की खोज की है। इसका द्रव्यमान सूर्य से डेढ़ गुना है और ये 725 प्रकाश वर्ष दूर स्थित है। ये दूसरा बाह्य ग्रह है। इसे TOI 1789b या HD 821 39b नाम दिया गया है। इस तरह का पहला बाह्य ग्रह K2 236b वर्ष 2018 में खोजा गया था। तारों के आसपास 0.5 से लेकर बृहस्पति ग्रहों के द्रव्यमान तक के इस तरह के निकटतम एक्सोप्लेनेट ग्रहों को हॉट जुपिटर कहा जाता है। आइए बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थानों के बारे में। नेपाल। नेपाल की लांगतांग सूक्ष्म जल विद्युत परियोजना एक हिमनद झील से संबंधित नेपाल की पहली जल विद्युत परियोजना है। नेपाल दक्षिण एशिया में स्थित एक स्थल रुद्ध देश है। इसके उत्तर में चीन तथा दक्षिण और पूर्व तथा पश्चिम में भारत स्थित है। नेपाल कर्क रेखा के उत्तर में समशीतोष्ण क्षेत्र में स्थित है। नेपाल का उच्चतम बिंदु माउंट एवरेस्ट 8848 मीटर है, जबकि सबसे निचला बिंदु झापा के केचना कला के तराई मैदानों में है। नेपाल को पूर्व से पश्चिम तक तीन प्रमुख नदी प्रणालियों में विभाजित किया जा सकता है, कोसी नदी, नारायणी नदी और करनाली नदी। नारायणी नदी को ही भारत में गंडक नदी कहा जाता है। ओमान ने अपनी अर्थव्यवस्था को बदलने के लिए विजन 2040 की शुरुआत की है। ये बंदरगाह, बुनियादी ढांचे और विशेष आर्थिक क्षेत्रों में मजबूत भारतीय निवेश प्राप्त करने का इच्छुक है। ओमान अरब सागर, ओमान की खाड़ी और फारस की खाड़ी के साथ समुद्री सीमा तथा सऊदी अरब, यमन और संयुक्त अरब अमीरात के साथ स्थलीय सीमा साझा करता है। ओमान में एक लंबी पर्वत श्रृंखला है जो कि उत्तर पश्चिम से पूर्व की ओर खाड़ी तट के समानांतर स्थित है। ओमान में मरुस्थलीय जलवायु है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए, हाथ और चेहरा साफ रखिए और टीकाकरण अवश्य करवाइए। और अब हमें यानी विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।